नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। टॉपिक आपका जुड़ा हुआ है तिरुपति मंदिर से। देखिए, महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है क्योंकि यहाँ पर बहुत ही संगीन आरोप लगाए गए हैं यहाँ पर chandrababu naidu जी के द्वारा, जो कि सीएम है। उनका कहना है कि तिरुपति मंदिर में पहले जो प्रसाद बनाया जाता था उसमें जानवरों की चर्बी का इस्तेमाल किया जाता था, जानवरों की चर्बी से बना हुआ जो डालडा है उसका इस्तेमाल किया जाता था। इसको लेकर के आप देखोगे कि बहुत ही ज्यादा बहस छिड़ चुकी है इस टाइम। हाँ, इसको आप एक पॉलिटिकली तौर पर भी देख सकते हो कि हाँ, ये आरोप लगाया जा रहा है सामने वाली पार्टी पर, लेकिन हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि क्या पॉलिटिकली चल रहा है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि ये तिरुपति मंदिर कहाँ पर है, संविधान में मंदिरों को लेकर के क्या नियम कायदे कानून बताए गए हैं, कितना जो राजस्व है पूरे भारत में मंदिर से प्राप्त होता है, कर क्यों नहीं लगाया जाता है मंदिरों पर, क्या लगाया जाता है, क्या क्राइटेरिया है। यदि आपको पता हो तो हाल ही में कर्नाटक एक ऐसा राज्य है पूरे भारत का जिसने वहां के मंदिरों पर टैक्स इंपोज कर दिया है। आपसे मेरा ये जानना है कि क्या मंदिरों पर टैक्स लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, यदि लगाना चाहिए तो क्यों और यदि नहीं लगाना चाहिए तो क्यों। लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं तो हाल ही में आपको पता होगा गणेश चतुर्थी थी, लाल बादशाह राजा करके गणेश जी की स्थापना वहां पर की गई थी, तो मुकेश अंबानी जी ने 20 किलो का सोने का मुकुट वहां पर चढ़ाया था, ठीक है। बाकी वहां पर जो वीआईपी कल्चर चलता है वो आपने वीडियो में देख लिया होगा कि कैसे जो नॉर्मल लोग होते हैं उनसे बस मत्था टिकाया जाता है, जो अच्छे लोग आते हैं बढ़िया वो खड़े होकर like this picture and like this picture खिंचवाते रहते हैं। खैर वो तो एक अलग चीज़ है, लेकिन वो जो 20 किलो का मुकुट जो उन्होंने चढ़ाया, यदि मैं 10 ग्राम सोने की बात करूं आज के टाइम में उसकी कॉस्ट क्या होगी, लाइक आपका मान लेती हूँ मैं कि 50 के आसपास होगी, और वो 20 किलो का जो सोने का मुकुट चढ़ाया गया है उसकी आप पूरी कॉस्ट निकाल लो तो वो कॉस्ट बच गई ना, आपको उत-, उतने का टैक्स नहीं देना पड़ा। क्योंकि सरकार कहती है कि यदि आप दान में दे रहे हो, मंदिरों में दे रहे हो, तो आपके ऊपर उस पैसे पर कर नहीं लगाया जाएगा, तो वो लोग कर से बच जाते हैं, टैक्स से बच जाते हैं। तो बहुत बड़े बड़े जो बिजनेसमैन है उनके ऊपर एक वे है, उनके पास एक वे है कि वो जा करके सीधे मंदिरों में कहते हैं कि भैया ये मेरा दान है, आप रख लो, कम से कम टैक्स से तो बचेंगे सरकार के, क्योंकि वो टैक्स का पैसा उनको ज्यादा देना पड़ रहा है। मंदिरों में वो उसका शायद दो या थर्ड या मान लीजिए कि एक थर्ड पार्ट ही वो मंदिरों में दान कर देते हैं, तो भी मंदिर के जो संगठन है वो खुश हो जाते हैं, मंदिर की जो पूरी व्यवस्था है वो खुश हो जाती है, ठीक है। तो ये वाला कल्चर आप सभी जानते हो चलता रहता होगा। लेकिन यहाँ पर जो आरोप लगाए गए हैं ये बहुत ही ज्यादा संगीन हो जाते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हो tirupati balaji का मंदिर एक ऐसा मंदिर हो जाता है जनरली, जो आपका तिरुपति मंदिर है जनरली, कि वहां पर बहुत ही उसको अ, एक कहते हैं ना कि बहुत अच्छा माना जाता है, लोग बहुत ही भावना के साथ जाते हैं, वहां पर मीट और इन सारी चीजों का कोई लेना देना ही नहीं है, ठीक, बहुत ही शुद्ध माना जाता है। जनरली लोग जो वहां पर जाते हैं अल्कोहल ये सारी चीजें कंज्यूम नहीं करते काफी डेज तक, जब वो वहां से वापस आते हैं, कुछ फोर्टी डेज का क्राइटेरिया भी फॉलो किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये बोला गया है chandrababu naidu के द्वारा जो कि वर्तमान में andhra pradesh के सीएम हैं, कि जो आपकी वाईएसआर कांग्रेस सरकार थी, ठीक है, उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि तिरुपति मंदिर के जो आपके प्रसिद्ध लड्डू हैं, और ये काफी फेमस लड्डू हैं यदि आपको पता हो तो, और ऐसे ही लड्डू आपके पटना में, अगर कोई मुझे बिहार से देख रहा है तो ये कनेक्ट कर पाएगा कि पटना में एक हनुमान मंदिर है जिसके लड्डू बहुत ही ज्यादा फेमस हैं, कुछ ऐसे ही बनते हैं और उनको कुछ जीआई टैग टाइप का ये टैग भी प्रदान किए गए हैं, ठीक है। तो वैसे वो मुझे इसलिए पता है क्योंकि वो मुझे लड्डू बहुत ज़्यादा पसंद है, तो जनरली जब भी कोई बिहार से मेरा फ्रेंड आता है तो ऑलवेज से कि भाई लड्डू मेरे लिए लेकर के आना, तो वो कुछ ऐसे ही बनते हैं और ये भी वैसे ही कुछ लड्डू हैं आपके, ठीक है। तो यहाँ पर जानवरों की चर्बी का और घटिया सामग्री का यूज करवाया है किसने, वाईएसआर कांग्रेस की सरकार ने। अब उन्होंने ऐसा क्यों कहा कि उन्होंने ऐसा करवाया, क्योंकि मंदिर का जो संचालन है वो तिरुमला तिरुपति देवस्थानम के द्वारा किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर ये थे कांग्रेस के, इस टाइम जो इस पूरे मंदिर का संचालन कर रहे थे वो कांग्रेस के हेड थे जो संचालन इसका कर रहे थे। तभी इन्होंने बोला कि भाई ये जो आपका श्री वेंकटेश्वर स्वामी मंदिर में है, इसमें जो तिरुपति में लड्डू चढ़ाए जाते हैं वो उसमें बहुत ही घटिया सामग्री यूज हुई है, हिंदू धर्म का एक तरीके से अपमान किया गया है, करोड़ों देवी देवताओं का अपमान किया गया है, यहाँ पर हिंदू धर्म की आस्था को ठेस पहुंचाई गई है कांग्रेस सरकार के द्वारा, और ये जो आपकी टीटीडी गवर्नमेंट है जो पूरा मंदिर का संचालन करे उसके द्वारा। उन्होंने बोला कि जब मैं गवर्नमेंट में आया और मैंने इस मंदिर की व्यवस्थाएं देखी तब मुझे पता चला कि कितना ही ज्यादा यहाँ पर धांधली चल रही थी, क्योंकि मंदिर परिसर क्या कर रहा था, अपनी कॉस्ट का कटिंग कर करके वो पैसा अपनी जेब में रखता जा रहा था और श्रद्धालुओं को ये घटिया सामग्री वाले लड्डू जो है वो वितरित किए जा रहे थे। तो ये था मामला। अब हम समझ लेते हैं जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से very important, which is that कि भारतीय अर्थव्यवस्था में मंदिरों से प्राप्त दान का आखिर योगदान है क्या। देखिए पर्यटन विभाग के यदि आंकड़े देखे जाएं तो वर्ष 2022 में मंदिरों से सरकार को पैंसठ हजार लाख करोड़ रुपए की कमाई हुई है, विच इज वेरी ह्यूज. पैंसठ हजार लाख करोड़ रुपए सिर्फ मंदिरों से यहाँ पर गवर्नमेंट ने बनाए हैं। नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन के आंकड़ों के अनुसार भारत की जीडीपी में प्रतिवर्ष धार्मिक यात्राओं का जो योगदान रहता है वो रहता है 2.32%, क्योंकि हम लोग वैष्णो देवी जाते हैं, चारों धाम घूमते हैं जाकर के, आ, तो यहाँ पर हम जाएंगे तो ऑफकोर्स कन्वेंस, खाना पीना, रहना, होटल मोटल्स, ये सारी चीज़ें व्यवस्था देखते हैं, तो वहाँ पे पैसा तो हमारा लगता है, रेल टिकट्स हो गई तो सब में तो हम टैक्स देते हैं, हर जगह हम टैक्स देते हैं, रोड पे चलने का, खाने का, पीने का, होटल में रुकने का, ये सारे टैक्स हम पे करते हैं। इवन जब हम रेल से, प्लेन से, किसी भी चीज से जा रहे हैं तो उसका भी हम टैक्स देंगे, सड़क जा रहे हैं तो टोल टैक्स हमें देना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये बोला गया है कि ये जो टैक्स का योगदान रहता है वो 2.32% रहता है। भारत में प्रतिवर्ष मंदिरों की जो इकोनॉमी है वो 3.2 लाख करोड़ हो जाती है। यहाँ पर भारत का जो सबसे धनी मंदिर है वो तिरुवनंतपुरम में स्थित है, पद्मनाभ स्वामी मंदिर, जो कि 20 अरब डॉलर की संपत्ति है इस मंदिर के पास, जिसका कोई इस तरीके का लेखा जोखा उनको देना नहीं पड़ता, उनके पास दान आ रहा है ना भाई। andhra pradesh के tirupati balaji का मंदिर की बात कर लेते हैं। हर साल 680 करोड़ रुपए इस मंदिर में दान किए जाते हैं और मंदिर के पास 9 टन सोना और 14,000 करोड़ रुपए बैंक में फिक्स्ड डिपॉजिट है। अब यहाँ के जो पुजारी हैं जो हेड होते होंगे, आप समझिए कि उनके पास ये पैसा है जो वो कहते हैं कि हम मंदिरों के काम में यूज करें। अभी अगर यही मंदिर ही चाहें कि मुझे एक स्कूल मंदिर परिसर की साइड से बनवाना है और बच्चों को पढ़वाना है, तो आप समझिए कि उस एक क्षेत्र की कितनी बड़ी आबादी को यहाँ पर रिलैक्सेशन मिल जाएगा। लेकिन वो किस नाम पर है? सिर्फ धर्म के नाम पर चीजें चलाई जा रही है। आजकल धर्म इस दुनिया में बेचा जा रहा है, literally I am using this word की बेचा जा रहा है। जब आप लाल बागचा राजा देखते हो, जब आप वीआईपी लाइंस देखते हो, जब आप उज्जैन जाते हो, चाहे किसी भी जगह चले आप जाओ, वहां पर आप देखोगे कि कैसे धर्म का मजाक उड़ाया जा रहा है। ठीक है, तो ये वाली सारी चीजें हैं। खैर आगे आ जाते हैं, महाराष्ट्र में शिरडी में साईं बाबा के मंदिर की बात कर लेते हैं। प्रत्येक वर्ष यहाँ पर 380 करोड़ का दान प्राप्त होता है और कुल पूंजी यहाँ की 460 किलो सोना है, 5428 किलो चांदी है और 18,000 करोड़ रुपए रुपए हैं जो इनके पास है मंदिर परिसर में। माता वैष्णो देवी की बात कर लेते हैं, प्रत्येक वर्ष 500 करोड़ का दान यहाँ पर मिलता है। उज्जैन महाकाल की बात करते हैं, 2022 में 81 करोड़ रुपीस का दान यहाँ पर प्राप्त हुआ था। लेकिन इसका क्या लेखा जोखा है या क्या मतलब ऐसी चीजें हैं जो हमें पता है कि यहाँ पर ऐसे ऐसे किया जा रहा है या हो रहा है। आगे आते हैं, पर्यटन की दृष्टि से मंदिरों का महत्व बहुत ज्यादा है। एनएसएसओ के आंकड़ों के अनुसार भारत में सबसे अधिक सैलानी तीर्थ स्थल की यात्रा करते हैं और भारत का यात्रा पर जो खर्च है वो 1316 करोड़ रुपए प्रतिदिन है। प्रतिदिन की बात की जा रही है, not a per month, it's a per day. ठीक है, और हम लोग आउट ऑफ इंडिया नहीं जाते, हमारे पास कितना भी पैसा हो ना, हम ये नहीं सोचते हमें आउट ऑफ इंडिया जाना है। आज की जो नई जनरेशन है वो भले सोच रही है कि हमें आउट ऑफ इंडिया जाना है, लेकिन हमारे जो मम्मी पापा या फिर और अभी सोच लो, उन्होंने कभी नहीं सोचा कि हमें फॉरेन घूमने जाना है। हमारे पास कल्चर ही नहीं है फॉरेन घूमने वाला। हम कहाँ घूमने जाते हैं? हम मंदिरों पर घूमने जाते हैं। तो हमारा जो सैलानी है वो कहाँ पे जाएगा? मंदिर पे जाएगा। तो हम पैसा मंदिरों को दे रहे हैं जाकर के। ठीक है, एक अनुमान के अनुसार भारतीयों द्वारा जो धन खर्च है, जो धार्मिक यात्रा पर खर्च है, वो है 2717 रुपए पर व्यक्ति होता है। सामाजिक यात्रा पर खर्च होता है 1068 रुपए प्रतिदिन पर व्यक्ति और शैक्षणिक यात्रा पर जो खर्च होता है वो 2286 रुपए प्रतिदिन पर व्यक्ति। इस तरीके से खर्च होता है। रोजगार को यहाँ पर बढ़ावे की यदि बात की जाए तो, तो रोजगार को बढ़ावा मंदिरों के क्षेत्र में मिल रहा है, क्योंकि लोग सोचते हैं भाई मंदिर में जाकर के बैठ जाओ, करने ही क्या है, पुजारी बन गए, एक टीका लगाना है, दस, दस रुपए दान में मिल जाएंगे, पचास रुपए मिल जाएंगे, सौ रुपए मिल जाएंगे। आजकल मैं नोटिस करती हूँ एंड मैं इस चीज के लिटरली बहुत ज्यादा खिलाफ हूँ कि आप देखोगे कि आ, मैं इस्कॉन टेम्पल गई थी, आई थिंक वो रोहिणी का इस्कॉन टेम्पल था और something, anyway I don't know, but maybe it's in Rohini because वो आपके कालका जी टेम्पल के पास ही कुछ, uh, कालका जी के आसपास ही पड़ता है। I don't know what is the location, आप मुझे बता देना। वहां पे मैं गई तो वहां पे जो पुजारी बैठे थे, इस्कॉन टेम्पल की बात करी, इस्कॉन टेम्पल इस टाइम इतना बड़ा स्कैम है ना, लिटरली ये स्कैम है। Because आप देखोगे कि इस्कॉन टेम्पल पर एक आरोप लगा था कि वो एक नाबालिग लड़की को उन्होंने कैद कर रखा था, उसके पेरेंट्स आए थे छुड़ाने, उसको जाने नहीं दे रहे थे, फॉरेन से आए थे वो बेचारे अपनी बेटी को ले, ले, लेने के लिए कि नहीं जाने देते। वहाँ की जो साध्वी थी, यहाँ पर भी आप देखोगे कि बहुत ज़्यादा हैरेसमेंट के केसेस आते हैं, बट बाहर नहीं निकलते क्योंकि मीडिया में हाईलाइट नहीं हो पाते। उसके पेरेंट्स, उसके बच्चे, उसकी जो मदर थी वो सब कह रही थी कि मेरी बेटी को वापस कर दीजिए, और वो लोग कहते कि मेरी बेटी आपके पास है ही नहीं, वो तो कहीं और चली गई है। चलिए ये तो एक नॉर्मल सा केस है। अब मैं बताती हूँ कि केस वहाँ पे हुआ क्या। जब मैं उस मंदिर में आरती में खड़ी थी and I am like this, हाथ प्रार्थना कर रहे हैं, तो मैंने देखा, नोटिस किया कि सामने जो पुजारी जी बैठे हैं वो लोगों को बुला रहे हैं कि आप आगे आइए, आगे आइए। तो लोगों को लगा कि हाँ प्रसाद देने के लिए, आशीर्वाद देने, क्योंकि वो सर पर आपके एक मुकुट रखते हैं तो हर इंसान जाना चाहता है, क्योंकि हम मंदिर में जाते हैं तो हमें लगता नहीं हमें सबसे आगे भगवान के चरणों पर तो हमें ही बिठा दो जाकर के, तो हम बहुत खुश हैं। तो लोग वहां पर जा रहे थे, तो उन्होंने मुझे बुलाया, मैं गई, मैंने ऐसे सर एंड वो उन्होंने मेरे सर पे जो भी छत्र है वो रखा। फिर उसके बाद उन्होंने मेरे को बोला कि इसको स्कैन करो। मैंने बोला किस लिए, कि दान करना जरूरी है तभी तो आपको आशीर्वाद मिलेगा। The word ही से कि दान करना जरूरी है तभी तो आपको आशीर्वाद मिलेगा। I was like literally कि मैं भगवान मेरे से कह रहे हैं कि क्यूआर पे स्कैन करो। ठीक है, मैंने बोला ठीक है भाई मेरे पास इतना ही है, मैं नहीं दे सकती, और मैंने नहीं दिए पैसे उस दिन, मैं ऐसी आ गई। उन्होंने बोला ठीक है भाई, उन्होंने जैसे भी देखा मेरे को देख करके मैं आ गई, वैसे घूरते हुए देखा था। फिर एक पूरी फैमिली थी, उस पूरी फैमिली को बुलाया, माला वाला पहनाया। तरीका देखिए आप मांगने का, ये भीख मांगने का तरीका है एक मंदिर के अंदर बैठ करके। उन्होंने बुलाया, उन जो पे, बच्चे और पेरेंट्स थे, हम पांचों लोगों को उन्होंने माला पहनाया, टीका लगाया, छत लगाया। अब उनको बोलते हैं कि आप कुछ दान करिए, कुछ तो आप दान करिए, तो उन्होंने सौ रुपए निकाल करके दिए। बट वो जो पुजारी थे उन्होंने बोला कि एटलीस्ट आपको पांच सौ रुपए देने चाहिए, आप लोगों को आशीर्वाद मिला है, आपको माला पहनाया गया ये। तो उनकी जबरदस्ती उन्होंने बोला मेरे पास कैश नहीं है, मेरे पास ये चीजें नहीं, उन्होंने भी बहाने बनाए, मैंने भी बहाने बनाए, बट उन्होंने बोला कि नहीं आपको करना पड़ेगा। तो उन्होंने पता है फोन पे पे उन्होंने रख रखा है, आजकल के जमाने में मंदिरों पे फोन पे रखे हैं क्योंकि लोग कह देते हैं मेरे पास कैश नहीं है। तो उन्होंने बोला कि इसको स्कैन करो आप, स्कैन करके उन्होंने लिटरली उनसे पांच सौ रुपए लिए और ऐसे कुछ पांच लोग उन्होंने बुलाए जो मंदिर के टाइम वो आगे बुला लेते हैं और उनसे पैसे ले लेते हैं, और उनको लगता है कि आगे मुझे इसलिए बुला रहे हैं कि मुझे भगवान का आशीर्वाद मिलेगा। अब आप समझिए कि ये किस तरीके का स्कैम एक इस्कॉन टेम्पल में किया जा रहा है। हम लोग कहते हैं इस्कॉन टेम्पल एक बहुत बड़ी संस्थान है, होगी भाई, मेरे को नहीं समझ में आती। चलो आ जाते हैं अब आगे। संबंधित इससे कानून क्या कहता है, अनुच्छेद 26 क्या कहता है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इसमें धार्मिक मामलों के प्रबंधन की स्वतंत्रता का प्रावधान किया गया है। हिंदू दान धर्म एक्ट 1951 क्या कहता है, राज्यों को अधिकार दिया गया था कि बिना कोई कारण बताए वे किसी भी मंदिर को अपने अधीन कर सकते हैं। इसके बाद अब बात करेंगे श्री वेंकटेश्वर मंदिर के बारे में। वेंकटेश्वर मंदिर andhra pradesh के चित्तूर जिले के तिरुपति के तिरुमाला की पहाड़ी शहर में एक ऐतिहासिक वैष्णो मंदिर हो जाता है।
मंदिर को तिरुमाला मंदिर, तिरुपति मंदिर, tirupati balaji mandir जैसे अन्य नामों से भी जाना जाता है। ये मंदिर श्री भगवान वेंकटेश्वर को समर्पित है, जो विष्णु के अवतार हैं, और ऐसा माना जाता है कि वे मानवता को कलयुगी के कष्टों, जो कलयुग है उसके कष्टों और परेशानियों से बचाने के लिए यहाँ पर प्रकट हुए थे। एंड देखिए क्या चल रहा है कलयुग। भगवान भी मुझे लगता है अगर देखते होंगे ना तो रो रहे होंगे कि क्या कर रहे हो यार तुम लोग मेरे नाम पे। प्राप्त दान और संपत्ति की दृष्टि से ये दुनिया के सबसे धनी मंदिरों में से एक हो जाता है। तिरुपति लड्डू की बात कर ले, जिस पर अभी आरोप लगाया गया है, तो सूखे मेवों मेवों से भरपूर प्रसिद्ध मिठाई है। तिरुपति लड्डू एक पंजीकृत भौगोलिक संकेतक जीआई टैग इसको मिला हुआ है। आगे बात करते हैं, मंदिर का जो निर्माण है वो द्रविड़ वास्तुकला में किया गया है और ऐसा माना जाता है कि इसका निर्माण तीन सौ ईस्वी में हुआ था। तो ये सारी चीजें मैंने यहाँ पर आपको समझा दी थी, आई होप आपको ये समझ में आया होगा। आगे देख लेते हैं गर्भगृह। गर्भगृह को यहाँ पर आनंद निलयम कहा जाता है, ठीक है। इसका जो गर्भगृह बनाया गया है, गर्भगृह में पीठासीन देवता वेंकटेश्वर खड़ी मुद्रा में है यहाँ पर, और उनका मुख पूर्व की ओर है। मंदिर में पूजा की वैखानस आगम परंपरा का पालन किया जाता है और ये मंदिर आठ विष्णु स्वयंभू क्षेत्रों में से एक है और इसे सोलह सौ एक में अंतिम संस्कारिक दिव्य देशम के रूप में सूचीबद्ध किया गया था। तो आपको मंदिर के बारे में मैंने एक एक इंपॉर्टेंट डिटेल दे दी है, आपकी इस पर क्या राय है मुझे अवश्य बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें and thank you so much.